नमस्कार दोस्तों, PuranjayJyotish से मैं सौरभ आप सभी को तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज हम आने वाला सप्ताह यानी कि 5 जनवरी से लेके 11 जनवरी 2020 तक हर एक राशि के लिए कैसा रहेगा इसके बारे में विस्तार से जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। जिन लोगों के मेष राशि उनके लिए रविवार और सोमवार अच्छा रहेगा। इस दो दिन में कोई भी लड़ाई झगड़े इन लोगों के लिए अच्छा नहीं रहेगा। मंगल और बुधवार बाधाएं आएगा, फिर भी करीबी दोस्त या रिलेटिव से इन लोगों को सहायता मिलेगा। गुरु, शुक्र और शनिवार के दिन इन लोगों के लिए शुभ रहेगा। जिन लोगों के वृषभ राशि उन लोगों के लिए रविवार से लेके बुधवार तक बाधाएं रहेगा। गुरुवार को आप चाहकर भी अपना वादा रख नहीं पाएंगे। शुक्रवार तक बाधाएं रहेगा। शनिवार से शुभ परिवर्तन दिखाई पड़ता है। मिथुन राशि वाले के लिए रविवार शुभ फलदायी होगा। सोम से बुधवार तक बहुत सारे बाधाएं आपके सामने आने वाला है। शुक्रवार से शुभ परिवर्तन दिखाई पड़ता है। जिन लोगों के कर्कट राशि है उनके लिए रविवार तक हर एक जरूरी काम को कंप्लीट कर लेना अच्छा रहेगा। बुधवार तक इनके लिए शुभ फलदायी होगा। गुरु और शुक्रवार इन लोगों के लिए अशुभ रहेगा। शनिवार से शुभ परिवर्तन दिखाई पड़ता है। जिन लोगों के सिंह राशि है उन लोगों के लिए रवि और सोमवार ज्यादा शुभ नहीं रहेगा। मंगलवार से शुभ परिवर्तन दिखाई पड़ता है। शुक्रवार को आय से ज्यादा व्यय होगा। शनिवार के दिन दूर यात्रा अनुचित रहेगा। कन्या राशि वाले के लिए इस सप्ताह में पारिवारिक दिक संभालने के लिए बहुत सारा परेशानी आएगा। रवि से बुधवार तक बहुत सारा बाधाएं को संभालना पड़ेगा। गुरुवार से शुभ परिवर्तन दिखाई पड़ता है। कोई भी बड़ा व्यक्ति से हेल्प मिलने का संभावनाएं है। शनिवार के दिन कन्या राशि वाले के लिए शुभ रहेगा। तुला राशि वाले के लिए रविवार से लेके सोमवार रात तक शुभ रहेगा। सोमवार रात से मंगलवार तक अशुभ रहेगा। बुधवार शुभ परिवर्तन आएगा। फिर भी गुरुवार और शुक्रवार कोई बड़ा स्टेप लेना ठीक नहीं रहेगा। शनिवार बातचीत करने के बाद कोई बड़ा स्टेप लीजिए।
वृश्चिक राशि वाले के लिए रविवार से गुरुवार तक शुभ फलदायी, शुक्रवार अशुभ होगा, लेकिन शनिवार से शुभ फल का सूचना होगा। धनु राशि वाले के लिए रवि और सोमवार साधारण रहेगा, लेकिन सोमवार शाम से शुभ परिवर्तन आएगा। शनिवार के दिन अच्छा नहीं रहेगा, इसीलिए मानसिक हताशाएं आ सकता है। मकर राशि वाले के लिए इस सप्ताह थोड़ा व्यय बहुल होगा। परिवार के लिए ये व्यय होगा। रविवार थोड़ा परेशानियों से गुजरना पड़ेगा। सोमवार किसी के साथ खुद का जो प्रॉब्लम है वो शेयर करना ठीक नहीं रहेगा। बुधवार तक साधारण रहेगा। गुरुवार से शुभ परिवर्तन आएगा। कुंभ राशि वाले के लिए रवि और सोमवार शुभ फलदायी, इसलिए जरूरी काम को सोमवार के अंदर ही शेष करने की कोशिश करना। मंगलवार कर्म और आर्थिक क्षेत्र में परेशानियां आ सकता है। बुधवार परिवार को लेके हैरानियों का सामना करना पड़ेगा। गुरुवार को किसी करीब रिश्तेदार को लेके परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। शनिवार से शुभ परिवर्तन आएगा। मीन राशि वाले के लिए वो कोई पावरफुल व्यक्ति से लाभ पाएगा। रवि और सोमवार इन लोगों के लिए शुभ नहीं रहेगा। मंगलवार को कोई अर्थ या पैसा रुपया मिलने का संभावनाएं हैं। बुधवार शुभ होगा, लेकिन गुरु से शनिवार तक मीन राशि वाले के लिए अशुभ रहेगा। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तब इस वीडियो को लाइक और अपनों में शेयर करना। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करना। नमस्कार, मैं सौरभ आप सभी से अभी के लिए इजाज़त चाहता हूँ। फिर मिलेंगे हमारे अगले वीडियो पे। तब तक के लिए खुश रहना, खुश रखना।